Hello everyone, welcome to my channel kitchen KHANA AUR SWAD। आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ राजस्थान की पारंपरिक डिश मंगोड़ी पालक की रेसिपी, जिसे हम मंगोड़ी और पालक के साथ बनाएँगे। ये रेसिपी बहुत ही हेल्दी भी होती है, टेस्टी भी होती है और इसे बनाना भी बहुत ज़्यादा आसान होता है। हर स्टेट का आपको पता ही होगा, अलग-अलग स्वाद होता है, अलग-अलग टेस्ट होता है। तो आज हम राजस्थान के टेस्ट को टेस्ट करेंगे। तो चलिए रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। बहुत अच्छी रेसिपी है, एक बार ट्राई कीजिएगा। तो ये देखिए, ये है मंगोड़ी। ये किराने की दुकान पे आसानी से मिल जाती है। इसका नाम ही मंगोड़ी है। रेडीमेड होता है ये, वैसे ये घर पे भी बनाया जाता है। इसकी रेसिपी मैं आपको जल्दी ही दे दूँगी। तो एक कप मैंने यहाँ पर मंगोड़ी लिया है, जिसे हमें हल्का सा क्रश कर लेना है। ये देखिए इस तरह से, पूरा बुरादा नहीं करना है इसका, बस थोड़ा-थोड़ा टुकड़े कर लेने हैं। थोड़े साबुत भी रह जाए तो कोई बात नहीं, थोड़े से साबुत और थोड़े से क्रश किए हुए चाहिए, इससे ग्रेवी का टेक्सचर अच्छा आता है। तो अब ग्रेवी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सात से आठ लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा और तीन हरी मिर्च और दो टमाटर लिए हैं, जिसको हमें पेस्ट बना लेना है। आप चाहें तो कद्दूकस भी कर लीजिएगा, लेकिन पेस्ट बनाएँगे तो देख के टेक्सचर अच्छा लगता है ग्रेवी का। तो चलिए अब प्रोसेस शुरू करते हैं बनाने का। तो यहाँ पे एक प्रेशर कुकर ले लेंगे। प्रेशर कुकर थोड़ा सा इजी कर देता है इसको, मतलब मंगोड़ी को बनाने के लिए। तो प्रेशर कुकर में दो से तीन छोटे चम्मच हम डाल देंगे तेल। रिफाइंड तेल, सरसों का तेल कोई सा भी ले सकते हैं। और इसमें हमने जो क्रश किया हुआ मंगोड़ी लिया था उसको थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे, जिससे कि हल्का सा गोल्डन सा कलर इसमें आ जाए। आप देखें कलर चेंज हो चुका है मंगोड़ी का। तो अब हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी जितनी आपको ग्रेवी रखनी है उसके हिसाब से आप इसमें डाल सकते हैं, क्योंकि हमें इसे बॉयल करना है, ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड होता है। तो बॉयल करने के लिए मैं यहाँ पर डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसमें हमें कुछ नहीं डालना, बस थोड़ा सा नमक डाल देना है, तकरीबन आधी छोटी चम्मच के लगभग। बाकी का नमक जो हम टेस्ट के हिसाब से जब ग्रेवी बनाएँगे तो डाल देंगे। तो आधी छोटी चम्मच मैंने डाल दिया है। अब हम इसकी ढक्कन लगा देंगे और इसे हाई फ्लेम पर एक सीटी लगाएँगे और सिर्फ दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाएँगे। ऐसा नहीं है कि दो सीटियाँ लगानी है, एक हाई फ्लेम पर सीटी और दो लो फ्लेम, दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाना है। उसके बाद इसको बंद कर देंगे गैस को। नेक्स्ट प्रोसेस में चलते हैं। तो एक पैन ले लेंगे, इसमें दो चम्मच डाल देंगे तेल। बहुत ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं करना है। तो तेल जैसे ही हल्का गर्म होगा हम इसमें एक छोटी चम्मच डाल देंगे जीरा, एक साबुत लाल मिर्च डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच डाल देंगे हींग। हींग फ्लेवर भी अच्छा लाता है और डाइजेशन के लिए भी अच्छा होता है। तो इसे हमें कुछ सेकंड के लिए फ्राई करना है ऑयल में। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ, और इसे भी हमें फ्राई करना है थोड़ी ही देर के लिए, बहुत ज़्यादा नहीं कि गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस कलर चेंज हो जाए, सेलो फ्राई करना है ऐसा हम कह सकते हैं। तो प्याज लगभग फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें एक टेबल स्पून कसूरी मेथी को इस तरह हाथों से क्रश करके डालेंगे।
इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर, एक छोटा चम्मच डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच डालेंगे धनिया का पाउडर और इन मसालों को कुछ सेकंड के लिए हम भूनेंगे। मसालों को इस पॉइंट पर ज़्यादा नहीं भूनना चाहिए क्योंकि तेल में ही होता है सिर्फ, तो जलने के चांसेस होते हैं। तो कुछ सेकंड भूनने के बाद जो हमने टमाटर, अदरक, लहसुन, मिर्च का जो पेस्ट बनाया था ना, वो इसमें डाल देंगे और इसे हमें हमें फ्राई करना है अच्छे से। थोड़ा सा पानी डाल दें जो हमारे डब्बे में लगा हुआ था ना, जिसमें हमने मतलब मिक्सर के डब्बे में, तो उसको हम धोल के हल्का सा दो तीन टेबल स्पून डाल देंगे ताकि सारी ग्रेवी अच्छे से बने। मैंने यहाँ पर हाफ़ कटोरी के करीब मटर का यूज़ किया हुआ फ्रेंड्स। सर्दियाँ हैं, मटर खूब सारे आ रहे हैं, तो किसी भी रेसिपी में मतलब कोई भी डिश बनाओ ना, मुझे मटर के फ्लेवर अच्छा आता है इसलिए मैं डाल रही हूँ। पर्सनली मुझे ये पसंद है इसलिए डाल रही हूँ। वैसे ऐसा नहीं है कि इसमें डाला ही जाता है, आप नहीं डालना चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं, टोटली ऑप्शनल है ये, पर डालेंगे तो थोड़ा सा टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अब मसालों के साथ मटर को डालकर हमें इसे अच्छे से भूनना है, जिससे कि आप देखें बिल्कुल लटपट सा हो जाए। आप देख सकते हैं मसाले बहुत अच्छे से भुन चुके हैं, एकदम इकट्ठे हो चुके हैं ये, या फिर ये कहिए जैसे हम हलवा बनाते हैं तो इकट्ठा हो जाता है ना, वैसे ही मसाला इकट्ठा हो चुका है। तो अब हम इसमें पालक डाल देंगे। ये आधा किलो पालक है, यानी कि 500 ग्राम। इसे मैंने अच्छे से धो लिया था, उसके बाद काट लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे और इसे भी इस वक्त फ्लेम को हमें मीडियम रखना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। फ्लेम को मीडियम करके हम इसे अच्छे से चलाते हुए, मिक्स करते हुए भूनेंगे। क्या होता है कि जो पालक होता है ना, इसमें अपना एक नमकीन सा फ्लेवर होता है, तो नमक हम हिसाब से अब डालेंगे क्योंकि हमने मंगोड़ी में भी नमक डाला हुआ है। तो यहाँ पर आधी छोटी चम्मच ने मैं वापस से नमक डाल रही हूँ, बस इतना परफेक्ट होगा, ज़्यादा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो नमक डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे तब तक पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर। ढकने की कोई ज़रूरत नहीं है अभी। ऑलरेडी जो पालक होता है ना, उसमें काफ़ी सारा मॉइस्चर होता है जो पानी रिलीज़ करता रहता है, तो इससे ये कुक हो जाएगा। तो हमें मीडियम फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए इस तरह से भून लेना है। बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डाला है, इसलिए आप इसमें ऑयल का ज़्यादा वो नहीं देख सकते हैं। तो पालक भी लगभग भुन चुका है। अब हम इसमें घर की मला, दूध से उतरी हुई मलाई डाल देंगे। फ्रेश क्रीम हो तो वो भी डाल दीजिएगा, लेकिन मलाई डालेंगे तो मलाई तो घर पे ईजिली सबके अवेलेबल होता ही है क्योंकि दूध आता ही है। तो मलाई दो से तीन चम्मच डाल देंगे इसमें, अच्छे से मिक्स करते हुए वापस से पका लेंगे थोड़ी देर के लिए। अब आप सोच रहे होंगे कि सूफिया तो बना रही है, जो अभी इसने मटर मेथी मलाई की जो रेसिपी शेयर करी थी, ये तो बिल्कुल वैसा ही है। जी हाँ, अभी तो आपको टेक्सचर वगैरह सब वैसा ही लग रहा होगा, पर ये वो नहीं है, इसका स्वाद उससे डिफरेंट होता है। हालांकि चीज़ें थोड़ी बहुत सिमिलर होती हैं, पर टेस्ट अलग होता है उससे।
तो ये देखिए मलाई भी डालकर हमने अच्छे से भून लिया है। सबसे अच्छी बात ये होती है कि ये बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं होती है। तो मैं मलाई डालकर भी अच्छे से भून लिया। अब आप देख सकते हैं मंगोड़ी को हमने प्रेशर निकल चुका था, तो आप देखें गल भी गया है, थोड़ा सा फूला फूला सा लग रहा है ना। तो अब हम वो इसमें डाल देंगे। पानी ऑलरेडी उसमें है तो इसमें पानी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, इसकी कंसिस्टेंसी आप अपने टेस्ट के हिसाब से रख सकते हैं, तो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। वैसे ये मैं बता दूँ कि बहुत ज़्यादा मतलब गीला नहीं होता, थोड़ा सा इस तरह से पालक की चीज़ें थोड़ी सी ड्राई ही होती हैं। तो अब लास्ट में हम इसमें डाल देंगे गरम मसाले का पाउडर, आधी छोटी चम्मच में डाल रही हूँ यहाँ पर। और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ी देर हम इसे ढककर भी पका लेंगे। तो फ्रेंड्स बहुत अच्छी हेल्दी रेसिपी है और आपको ये राजस्थान का मतलब राजस्थानी जो फ्लेवर होता है ना उसको फील कराएगा। एक बार बनाकर देखिएगा, आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया होता है, टेस्ट भी अच्छा होता है इसका। तो आप एक बार ट्राई करिएगा, ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको ये रेसिपी, RajasthaniRecipe कैसी लगी। यहाँ पर काफ़ी इसे पसंद करते हैं। तो मैं फ़िलहाल के लिए टेक्सचर इसका इतना ही रख रही हूँ। अब मैं इसे कवर कर दूँगी सिर्फ दो मिनट के लिए। ऑलरेडी सारी चीज़ें कुक हो चुकी हैं, मसाले भी अच्छे से पके हुए हैं, मंगोड़ी भी पहले से पकी हुई है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा नहीं, सिर्फ दो मिनट के लिए पकाएंगे। तो आप देखिए मलाई हमने जो डाली थी ना उसकी वजह से थोड़ा सा ये ऊपर के इसके सरफेस पे आपका हल्का सा ऑयल दिख रहा होगा, पर ऐसा कुछ है नहीं, मिक्स करेंगे तो सब ख़त्म हो जाएगा। तो बिल्कुल परफेक्टली डन है अब हमारा जो मेथी मटर मलाई है। अब इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। इसे आप रोटी, चपाती, चावल किसी के भी साथ खाएं। वैसे ज़्यादातर ये चावल के साथ पसंद किया जाता है, मैं आपको बता दूं। तो कढ़ी जैसा होता ही है, तो चावल के साथ ही मैं इसे सर्व कर रही हूँ। आप इसे किस चीज़ के साथ कर, सर्व करने वाले हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो रेसिपी कैसी लगी, पसंद आया लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड में वीडियो को शेयर कीजिए और ऐसी टेस्टी, मज़ेदार, हेल्दी और स्वादिष्ट रेसिपी को देखने के लिए बेल आइकन को भी दबाइए, जिससे आपको मेरे आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन भी मिलते रहें। Thanks for watching.